कि हलो एंड वेलकम टू यूपीशिघान फ्रेंच तो इंटरनेशनल और्गनाइजेशन के स्रीज में ये पांचमा वीडियो है इससे पहले हम अमने डिस्कल्स किया था बिंग स्टेक है क् newer वे हमने किया था वा था शार्क में हमने क्या था एस ऐउ और आपके सामने हैं तो प्रिलिम्स के परस्पेकटिव से यह से देखेंगे कि क्या क्या इसके लिए इसके जो वैक्ट से है वह हमारे एजाम के परस्पेक्टिव से इंपोर्टेंट है पॉइंट आप इसे उसे डिस्कुस करेंगे ऑके तो सबसे पहले अब समझते हैं जो बिरिक्स टर्म है इसका मतलब क्या होता है बिरिक्स देखने सबको लग रहा है कि एक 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 रोनेम है संचिप रूप है इस और स्टेंट फोर रसाय है आई चल्ड फोर ऑवियस्ली इंडिया स्टेंट्स फोर चैना एस स्टेंट फोर साउथ अमेरिक का नहीं हूँ South Africa आपको यहाँ पर याद रखना है South America का एक ही country है वो है Brazil यह South ठीक है तो यह इसका acronym है जब यह BRICS बना था तो यह 2009 में इसके स्थापना की गई थी ठीक है जब 4 ही country थे तब इन्हें BRICS कहा जाता था and one year later 2010 में South Africa को इसका member बनाया गया ठीक है तो यह तो कुछ भी इसके basics यह आप याद रख सकते हैं इसके जो स्थापना हुई थी वो 2009 में हुई थी ठीक है अब लोग आगे बढ़ते हैं यह सारे नाम important है क्या तो बिल्कुल important है आप याद रख सकते हैं तो कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जागा कि आसे तरह के सवाल आप पूछा जा सकता है कि विच फॉलोविंग और नोट दा मेंबर ओफ ब्रिक्स ठीक है तहां पर या नोट या फिर सीधा टाइट पूछा सकता ही कौन सा है तो यह इसलिए important है तो आप इससे याद रखिए पांचों के पांचों नाम आपको याद होने चाहिए सवाल किसी भी तरह से आ सकता है अब इसके खिर्द गिर्द की कुछ और बाते जानते हैं इसका background जानते हैं कि आखिर यह इसका existence जो है उसकी कहानी क्या है तो ब्रिटेन के एक economist थे जिनका नाम था Jim O'Neill इन्होंने 2001 में यह जो economist है यह chairman थे goldman sales assets management के तो यह important है कोई जरूरी नहीं से याद रखना यह नाम जरूरी है रह सकता है question में यह question के statement में यह नाम रह सकता है तो इन्होंने इस टर्म को खोजा था कह सकते हैं मतलब क्वाइंड ब्रिक और इस इन्होंने इस में फोर emerging countries जो economies हैं उनको रखाते हैं ब्राजिल रसिया इंडिया और चाना जो मैंने पहले बता था कि यह सबसे पहले ब्रिक था और जब South Africa आ गया तो यह बन गया ब्रिक्स और यह South Africa कब आया था तो 2010 में 2010 में ठीक है तो यह बात है अस्थापना मैंने बता दिया कि 2009 में हुई थी और जब हुआ था तो यह collective voice रेज करेगा यह Global South का इसमें पांच देश हैं अब नाम में पर पढ़ सकते हैं इसका जो यूनिक experiment है it was lauded as a unique experiment to bring together politically, economically and culturally diverse countries such as यह पांचों कंट्री जो है इनको एक साथ लाना यहां की अविस्टी बात है कि अलग अलग कंट्री है उनकी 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 वह politically diverse होंगे, economically diverse होंगे and वहां का culture अलग होगा, South Africa का culture इंडिया का culture एक जैसा हो नहीं सकता ठीक है ब्राजील का culture अलग होगा तो यह diverse का मतब क्या थे विवित्ता अलग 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 ची है है liberal international order है इसका मतलब क्या होता है international order का मतलब क्या होता है international order का मतलब था है रूल है रूल बेस्ट कोई भी चीज़ चप करते हैं से 1945 के बाद अमेरिका ने रूल बनाया उसने अपना सेक्यूरिटी और इसन बनाया economic institution बनाया अपना ट्रेड और यह political organization को इस तरह से चीज़े को बिल्कुल और ट्रेड को liberalize किया तो यह इसने एक नया international order को जन्म दिया तो बेसिकली यह ही है ठीक है यह एक investment banker के firm में बना था श्टार्ट किया गया था इसको ठीक है अपने अपर देख सकते हैं साथ खुतकम लोगों को पता होगा और इसे expand किया गया था BRICS से BRICS बना था जब South Africa को 2010 में आप देख सकते हैं New York में जब इसकी meeting भी थी foreign ministers की तो BRICS यह बना था and during the 6th BRICS summit जब 6th BRICS summit वा था जिसको फोटा लेजा फोटा लेजा में जिसको फोटा लेजा डिकलरेशन भी कह सकते हैं यह ब्राजील में हुआ था 2014 में as a leisure sign the agreement for establishing new development bank जिसे BRICS bank के नाम से भी चाना जाता है तो simply यह अपने आप में एक सवाल बन जाता है कि जो फोटा लेजा डिकलरेशन है आप इसे याद रखेंगे फोटा लेजा डिकलरेशन का संबंद किस्से है तो आप से पूछा जाता है कि BRICS bank से या फिर new development bank से आसियान से सार्क से तो आपका सही आंसर होगा न्यू डवलपमेंट बैंक या फिर BRICS तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट की वर्ड है फोटा लेजा फोटा लेजा डिकलरेशन इसके दो कंपोनेंट है जिसके दो बैंक सेट अप किये थे new development bank जिसे BRICS development bank भी कहते हैं और इसका idea जो था वो इसमें इंडिया ने भी मदद किया था और दूसरा contingent reserve arrangement अब यह बैंक है तो यह economy section में उन लोग discuss करेंगे और हमारी economy की भी series चल रहे है तो अभी banking and finance चल रहा है जिसमें दो वीडियो अपलोड कर दिये गया है तीसरा जल्दी आएगा तो उसमें चीजें जब आगे पढ़ेंगे तो आप इसको discuss करेंगे ओके फिलाल के लिए इधर IR पर focus करते है तो यह बात है और अब बात करते हैं इंडिया और ब्रिक्स के बारे में यहीं कि इंडिय इंडिया के लिए इंडिया के परस्पेक्टिव से देखें तो यह एक डेवलपिंग कंट्रीज का भॉइस बनके उबरा है ग्लोबल साउथ में और ठीक है तो ग्लोबल साउथ यह एक महत्पुन पॉइंट है आप याद रखें वाइस ओफ डेवलपिंग कंट्रीज के रूप में यह उबरा है ब्रिक्स और इसमें यह भी कहा है कि इंडिया इसको मेंटेन करना पड़ेगा बैलेंस क्यूंकि इंड राध चैना यह ड्रैगन वाबू टीक है दूसरे तरफ बॉस यूएसी अे और तो यहां पर इनके बीच में भी दोस्त है रस्यारोच या इंडिया का भी दोस्त दोस्त है फ्रेंड तो यह वाई होगे। common friend तो यहां पर चीजों को एक तरफ तो इंडिया को मेंटेन करना पड़ेगा बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा रसिया और चाइना की बीच का यूएस को चाइना से परिचानी होगा तो यह इंडिया को मना करेगा इंडिया इसके साथ एक्सपोर्ट बंद कर रसिया से अगर इंडिया कुछ वेपन खरीता है तो इसे फिर क्या होता है फिर युए जुर जुरी होने लग जाती है फिर ये इसको मना करता है इंडिया रसिया दोस्त किसे नाराज करो तो यह इसा चलता तो इंटरनेशनल को मेंटेन करना बहुत ही थोड़ा सा कॉंपलेक्स काम है लोगों को लगता है रहे वह इधर हो गया वह इधर हो गया कर लिए सकते हैं बैलेंस करना आपको ठीक है अब अब अमेरिका के पास बहुत पैसा है बहुत अतियार है बहुत बड़ी आर्मी है तो यह वाई कहीं लेटिन अमेरिका वही बात है कि अमेरिका से इने मिलके रहना चाहिए तो और अभी देखा अपने की कोबिट के टाइम में इंडिया का जो रिलेशन है ब्राजिल के साथ कापी अच्छा देखा गया है क्योंकि इंडिया जब स्टार्ट हुई थी तो कहीं पर कोरोना की वैक्चीन बनाए तो इंडिया की वैक्चीन डेप्लोमेशी लगवख 20 देशों को अभी तक एक्सपोर्ट कर दिया है मदद कर दिया है और इस तरह की चीजें थी तो यह चीज है और ब्रिक्स जो है इसने इसने यह काउंटर टर्रिजम जो अभी काफी जादा इंडिया ज वहां पर हमेशा एक वाइस रेज करते हैं टर्रिजम को लेकर तो यह इंपोर्टेंट है यह टॉप एजेंडा है वरिक्स का ठीक है और यह इंडिया ने मनवाया सबको तो यह इंडिया के लिए एक सक्सेस है कि सभी लोग अब टर्रिजम के बाद करते हैं अब लाश्ट कि फ्रांस में किस तरह की चीज़ें होती है वहां पर और पाकिस्तान में ओविसली ठीक है प्रोडक्शन हाउस ऑफ टेरिस्ट तो खुद वहां भी पंगिर जाते हैं बहुत साल पहले कुछ मैंने पहले टर्की में देखा आपने कैसे चर्च को मॉस्को बना दिया गा और यह एक बेस्ट एजेंडा था और इंडिया इस बात को यूए एस्टियों कहीं भी हो जहां पीस्तर के फॉर्म सोते हैं इस बात को उठाता है इंडिया कि टेरिरिजम से लड़ना है कॉंटर टेरिरिजम ठीक है तो यह चीज़ें और बहुत सारे चैलेंज़ेंज ऊपर रह लागा तो व्Comm Mon Taz और लाट करना नहीं है और इंडिया यह चाता है कि ब्रिक जोक है वह प्रिक नाइब करना यह जो प्रॉटेक करना यह ऐसा विस्वास है और वो भी सकता है अगर सारे अच्छी से कॉपरेट करके काम करें तो ठीक है और इंडिया काफी टाइम से एक एफ़र्ड लगार है टू एड्रेस्ट ग्लेरिंग गैप इन एरिया सचिज इन तीनों चेत्रों के लिए इंडिया हमेशा से इस गेप को भरना चाले की कांटर ट्रियूर्जम पे सब कोई पूरा वर्ल्ड मिलके अस्टेप ले तो इससे खतम किया जा सकता है और क्लाइमेट चेंज को ले करके ठीक है जैसे कि देखा आपने जब ट्रंप महोदे थे तो परिस होता नहीं है तो पैरिस पैक्ट से इन्होंने विजडर कर लिया फिर वापस से बाइडन महोदे आये उन्होंने का नहीं भाई तो ट्रंप ने जहां चोड़ा तो महां वापस यह पहुंच गया डबलो चो की पॉलिसी खराब लिगे ट्रंप ने उसे चोड़ दिया इस तरह की चीज़ें चल रहे थी और इंडिया इसका एक कदन पुरोधा बनाए हर जबह इस तरह के यूएनस्टी में चीज़ें गड़बाड और इती इन्होंने का वह उसमें इसके जो जो पुरानी चीज़ें करने से उसमें में रिफॉर्म की जरुरत है ट्रंसपरिंसी होने वाला है वो इंडिया में है तो यह आप याद रखें आगर वन जड़ाम के लिए तियारिक कर रहे हैं तो पुछा जा सकता है कि 2021 में कहां होगा तो इंडिया में होगा इंडिया वा से इंडिया के पीछे इंडिया का बहुत बड़ा रोल था यहां पर कुछ मैप देख सकते हैं अधर यह ब्राजील है इंडिया चायना और यह रसिया तो मैप में आप करेंगे तो कई इंडिया है और यह चाइना है यह है रसिया तो यह कुछ फैक्ट्स से ब्रिक्स से रिलेटेड जो एजाम के पॉंट्ट ऑप इसमेहत्पून है बाकि जो जैसे हाँ को जाले किसमें अभी होगा जब व्याइद कि आएगगी तो आपको जाना है कि इसमें जो की फाइंडिंग्स आये इससे आप अपने नोड्स को अपडेट करेंगे, क्या new initiative लिएगे, new जैसे पढ़ना है, क्या new initiative लिएगे, सारे country ने, और target कुछ रखा है, economically, और यह देखें, बहुत 5 country मिलके, तो लगवाग यह पता है, 20.8 trillion dollar, यह world GDP में contribute करते हैं, तो यह basically important है, ठीक है, तो यह कुछ बाती थी, ब्रिक से related important बाती, जो परिक्षा के point of view से, prelims के point of view से काफी महत्पून है, और अगर यहां से सवाल आते हैं, तो सही होने के सम्भावना, अगर अच्छे से इससे देख लिए जाए तो 100% है, और पलस, 2 marks आप गेन कर सकते हैं, अधर को exam है, जहां पर 1 marks का है, तो वहां पर 1 marks आप कर सकते हैं, सब को डिस्कस किया जाएगा, तो चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, थैंक्स पर वाचिंग यूपेशी क्यान, है बना सुम्ड़ाई